Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. इस समय मैं Indian Institute of Science Education and Research Mohali की वेबसाइट के ऊपर हूँ। आप में से जिनको इस वेबसाइट का आइडिया नहीं है तो वो देख सकते हैं www.isermohali.ac.in। इस वेबसाइट पे आने की वजह यह है क्योंकि IISER Mohali ने रिसेंटली अपनी Summer Research Program को एडवर्टाइज़ किया हुआ है, तो उसके लिए Applications Invited हैं। उसकी डिटेल्स आ, मैं इस वीडियो के दौरान दूंगा आपको। ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में किस तरीके से अप्लाई करना है, कौन सी वेबसाइट है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, Stipend वगैरह के बारे में सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। तो आप जैसे ही नीचे स्क्रॉल करते हैं होम पेज पे रहने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है Summer Research Program 2023 at IISER Mohali. जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे आप एक दूसरे पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे और यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन Summer Research Program के बारे में दे रखी है। तो Summer Research Program 2023 कौन-कौन से स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल होंगे उसको देख लीजिए। तो selected students at the level of BSc second year third year, यानी कि बीएससी सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स और एमएससी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स या equivalent will be able to spend 6 to 8 weeks at IISER Mohali. तो इन स्टूडेंट्स को 6 से 8 हफ्ते IISER Mohali में रहने का मौका मिलेगा और स्पेसिफिक समर प्रोजेक्ट्स के ऊपर IISER Mohali की फैकल्टी के साथ काम करने का भी मौका मिलेगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि डेट, समर प्रोग्राम की डेट कहाँ से कहाँ तक है। तो मई 15 से कमेंस होगा और जुलाई 22 तक ये चलेगा। अच्छा, minimum period of summer research is 6 weeks, तो 6 हफ्ते के लिए आपको रहना ही रहना है और मैक्सिमम पीरियड जो है वो 8 हफ्ते का है, 8 वीक्स का है। अब देखिए, ये जो प्रोग्राम है ये दो हिस्सों में बटा हुआ है या दो कंपोनेंट्स हैं इस प्रोग्राम के, ये ध्यान से समझिएगा। पहला कंपोनेंट है रिसर्च। इसमें स्टूडेंट्स को अपने सुपरवाइज़र के कंसल्टेशन के हिसाब से किसी एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना होगा। और दूसरा पोर्शन है इसका इंटरडिसिप्लिनरी कोर्स वर्क। आप जानते होंगे जैसे पीएचडी वगैरह में कोर्स वर्क होता है, उस कोर्स वर्क में साइंटिस्ट्स लेक्चर देते हैं और स्टूडेंट्स को उसको समझना होता है, सुनना होता है एंड उसके बाद उस, उसके ऊपर असाइनमेंट्स वगैरह मिलते हैं। तो इसका सेकंड पार्ट क्या है, interdisciplinary course work which will involve a series of lectures जो साइंटिस्ट डिलीवर करेंगे। और at the end of summer program, उसके बाद प्रोग्राम के बाद आपको एक रिपोर्ट सबमिट करनी पड़ेगी और रिपोर्ट सबमिशन के बाद ही आपको सर्टिफिकेट IISER Mohali के द्वारा दिया जाएगा। अच्छा, एप्लीकेशंस कैसे आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं? ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है, उस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे देखिए क्लिक here option है, जिन भी स्टूडेंट्स को अप्लाई करना है वो क्लिक here पे क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद उनको एक गूगल फॉर्म खुल के आ जाएगा जिसमें उनको सारी डिटेल्स भरनी है। लास्ट डेट अप्रैल 14 2023 है और लगभग 12 बजे यानी कि ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन मिनट्स की तक लास्ट डेट है।
और जो सिलेक्शन होगा स्टूडेंट्स का वो तीन कैटेगरीज में होगा, कैटेगरी ए, बी और सी। कैटेगरी ए में वो स्टूडेंट्स आएंगे जिनके पास अपनी खुद की स्कॉलरशिप होगी, जो अपना रहना वगैरह वहाँ पे सपोर्ट कर सकते हैं। कैटेगरी बी में ऐसे स्टूडेंट्स जो कॉम्पिटिटिव बेसिस पे आ रहे हैं और उनको सर्ब या एसएसआर ग्रांट्स वहाँ पे मिल सकती हैं, यानी कि आ, कुछ ग्रांट्स हैं IISER Mohali के पास जो वो दे सकते हैं, but that would be on competitive basis, मतलब उसमें कंपटीशन होगा और फिर ही स्टूडेंट्स को उसमें से ग्रांट्स मिल सकती है। और तीसरी कैटेगरी है वो स्टूडेंट्स की जिनके पास, जिनको ना ये वाली कैटेगरी बी में भी ग्रांट नहीं मिली और कैटेगरी ए में उनकी खुद की ग्रांट नहीं है, तो ऐसे स्टूडेंट्स कैटेगरी सी में आते हैं। तो IISER Mohali किसी भी और तरीके की फेलोशिप नहीं देगा। फूड, ट्रैवल एटसेट्रा के लिए कोई भी कंपनसेशन नहीं मिलेगा और स्टूडेंट्स may avail this service of fooding वगैरह आपको मिल सकती है हॉस्टल मेस से पेमेंट बेसिस के ऊपर। IISER Mohali का जो हॉस्टल मेस है वहाँ पे आपको खाने पीने की सुविधा मिल सकती है। एकोमोडेशन की अगर मैं बात करूँ तो जो स्टूडेंट्स के पास या जो स्टूडेंट्स कैटेगरी सी में आ रहे हैं उनको IISER Mohali free of cost accommodation provide करेगा, लेकिन जो बाकी स्टूडेंट्स हैं यानी कि कैटेगरी ए और कैटेगरी बी के स्टूडेंट्स, उनको एक नॉमिनल चार्ज के ऊपर एकोमोडेशन मिल जाएगा, IISER Mohali एकोमोडेशन देगा। तो बहुत ही अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है आईसर के साथ जुड़ने की। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप ज़रूर अप्लाई करेंगे। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.